नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IAS ANALYSIS में। बीपीएससी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट आप टेस्ट सीरीज के रूप में इसे समझ सकते हैं, क्योंकि इसमें General Science का 150 का 50 क्वेश्चन होगा। टेस्ट नंबर 5 होगा। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में PLAYLIST के अंतर्गत सारा का सारा टेस्ट आपको मिल जाएगा। चलिए हम लोग देखते हैं 150 का 150 प्रश्न। पहला प्रश्न है यहाँ पे, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में मूल मात्रकों की संख्या कितनी होती है? बहुत आसान सा प्रश्न है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा 7। उस उपकरण का क्या नाम है जिसका उपयोग किसी वस्तु पर वैद्युत आवेश की उपस्थिति और मात्रा जानने के लिए किया जाता है? उस उपकरण का नाम है इलेक्ट्रोस्कोप। प्रकाश की गति अधिकतम होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि ये प्रश्न बार बार देता है, तो इसीलिए इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ध्यान रखिएगा निर्वात में। निर्वात में प्रकाश की जो गति होती है सबसे इसमें दिए गए ऑप्शन में सबसे अधिक होती है। कौन सी धातु विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक है? अब यहाँ पे कुचालक और कुच, कुचालक और सुचालक को दोनों आपको ध्यान में रख के चलना है। यहाँ पे आपको दिया हुआ है सुचालक, ध्यान रखिएगा दिया हुआ है सुचालक, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा चांदी में, ध्यान रखिएगा चांदी में। एक रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित यहाँ पे नहीं करता है। अब यहाँ पे देखिए जो भी रेडियोधर्मी जो पदार्थ है, अल्फा बीटा गामा एक्सरे, सारे के सारे यहाँ पे जो किरणें हैं ये उत्सर्जित करता ही करता है, तो नहीं करने वाला कोई ऑप्शन है नहीं, करेक्ट उत्तर हो जाएगा ई। लेजर निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है? लेजर किस वैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा विद्युत चुंबकीय विकिरण के उत्तेजित उत्सर्जन के आधार पर प्रकाशिक प्रवर्धन एम्पलीफिकेशन, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसकी जो खोज किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन के आसपास इसका खोज किया गया था और खोज करने वाला का नाम है, ठीक है, गॉर्डन गोल्ड द्वारा, ध्यान रखिएगा गॉर्डन गोल्ड द्वारा। नेक्स्ट, हवाई जहाज में यात्रा के दौरान पेन की स्याही बाहर आने का मुख्य कारण क्या है? तो सारा का सारा खेल देखिए यहाँ पे प्रेशर दाब का यहाँ पे खेल होता है। तो देखिए एक तो ज़मीन से जैसे हवाई जहाज़ की ऊंचाई बढ़ेगी प्रेशर में कमी आने लगेगी, जो एक प्रमुख कारण है। वायु दाब में कमी, ये भी एक प्रमुख कारण है। तो दो जो प्रमुख कारण है आप इसे ध्यान में जरूर आपको रखना है, इसीलिए करेक्ट उत्तर हो जाएगा ई। नेक्स्ट, न्यूटन के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यह एक परमाणु कम है, मतलब एक यह एक परमाणु कण है जो कि सही नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? यहाँ पे रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण हो जाएगा भोजन का पकना, ध्यान रखिएगा भोजन का पका पका मतलब पकना रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है यहाँ पे।
इसमें आपको समझना है कि एक, एक होता है भौतिक परिवर्तन, एक होता है रासायनिक परिवर्तन। तो भौतिक परिवर्तन में क्या होता है कि केवल किसी पदार्थ की स्थिति में परिवर्तन को इंगित करता है, जबकि रासायनिक प्रक्रिया के अंतर्गत ध्यान रखिएगा जो किसी पदार्थ को नए रासायनिक सूत्र के साथ नए पदार्थ में बदलने का कारण बनता है, इसमें वस्तु पूरी तरीके से चेंज हो जाएगा। भूपर्पटी में पाए जाने वाले तत्वों का सही अवरोही क्रम यहाँ पे कौन सा है? तो पाया तो सब जाता है, लेकिन यहाँ पे ठीक है अवरोही क्रम में कौन है, मतलब कहाँ कहाँ किस किस क्रम में ये पाया जाता है। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए, क्योंकि भूपर्पटी में सबसे अधिक, उसके बाद देखेंगे तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के बाद यहाँ पे जो दिया गया ऑप्शन इसमें एल्युमिनियम, सोडियम और मैग्नीशियम। अगर क्रम से बात किया जाए तो देखिए सबसे अधिक ऑक्सीजन की मात्रा होती है, उसके बाद सिलिकॉन की मात्रा होती है, उसके बाद एल्युमिनियम, उसके बाद लोहा। तो चूंकि यहाँ पे ध्यान रखना है लोहा का ऑप्शन नहीं दिया है, एल्युमिनियम का ऑप्शन दिया हुआ है, ध्यान रखिएगा, सॉरी सिलिकॉन का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। ऑक्सीजन के बाद दूसरे नंबर पर सिलिकॉन ही होता है, क्योंकि सिलिकॉन के बाद यहाँ पे एल्युमिनियम ही होता है, और एल्युमिनियम के बाद होता है ध्यान रखिएगा लोहा, लोहा, और लोहा के बाद होता है कैल्शियम, कैल्शियम के बाद होगा सोडियम, सोडियम के बाद होगा ठीक है पोटेशियम। तो ये क्रम आप लोग याद रखिएगा। पटाखों में पीला रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? देखिए बिल्कुल ही डे टू डे लाइफ से General Science है, यहाँ पे बहुत अधिक आपको डीप यहाँ पे नॉलेज की ज़रूरत नहीं होती है, थोड़ा सा आपको कॉन्शियस होना होता है। तो पटाखों में जो पीला रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा सोडियम नाइट्रेट की वजह से। ध्यान रखिएगा सोडियम नाइट्रेट की वजह से पटाखों का रंग पीला हो जाता है। लाफिंग गैस का रासायनिक सूत्र क्या है? बड़ा फेमस प्रश्न है यहाँ पे। करेक्ट उत्तर हो जाएगा एन टू ओ। ध्यान रखिएगा एन टू ओ, जिसको नाइट्रस ऑक्साइड भी बोला जाता है। नेक्स्ट, द्रवित पेट्रोलियम गैस किसके संयोजन से बनता है? द्रवित पेट्रोलियम जो बनता है प्रोपेन और ब्यूटेन के, ठीक है, मिलाने से ही ये बनता है। यूरिया में निम्नलिखित में से कौन से तत्व पाए जाते हैं? यूरिया में निम्नलिखित में से कौन से तत्व पाए जाते हैं? तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कार्बन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन है, सारे के सारे यूरिया में पाए जाते हैं। आत्महत्या की थैली का पद किस कोशिकीय अंग के लिए यहाँ पे किया जाता है? बहुत ही फेमस सवाल है और उतना ही इसका आसान उत्तर होगा लाइसोसोम। ध्यान रखिएगा लाइसोसोम को ही आत्महत्या की थैली कहा जाता है। मानव शरीर में गुण सूत्रों के कितने युग्म पाए जाते हैं? ये भी बहुत आसान प्रश्न है यहाँ पे, ठीक है। करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री मतलब तेईस जोड़े गुण सूत्र उसमें होते हैं। मानव शरीर में पाए जाने वाली सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? यहाँ पे दो में कंफ्यूजन हो सकता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं करना है। यहाँ पे इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे यकृत। ध्यान रखिएगा यकृत सबसे बड़ा ग्रंथि यहाँ पे होता है यकृत।
पौधे के अग्रभाग से ऊतक को हटाकर यह कोशिकाओं से अलग कर रोग मुक्त परिस्थितियों में एक मूल पौधे से कई पौधे उगाए जा सकते हैं। इस तकनीक को क्या कहा जा सकता है? इस तकनीक को कहा जाता है ऊतक संवर्धन। क्या कहा जाता है? ऊतक संवर्धन। पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? पृथ्वी पर सबसे जो पुराना जीव है, देखिए बहुत ही पहले, एकदम बिल्कुल सबसे पहले यही आया था, नील हरित शैवाल। ध्यान रखिएगा, नील हरित शैवाल। निम्नलिखित में से कौन माता पिता से संतानों में वंशानुगत विशेषताओं के हस्तांतरण को नियंत्रित करता है? ठीक है, हस्तांतरण मतलब ट्रांसफर एक्सप्रेशन को यहाँ पे नियंत्रित करता है। इसमें हो जाएगा जीन, ध्यान रखिएगा जीन। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन यहाँ पे सही नहीं है? कह रहा है कि विटामिन के की काम कमी के कारण रक्त का थक्का बनने लगता है। ठीक है, मतलब समय बढ़ जाता है, बिल्कुल सही है। पेलाग्रा रोड रोग यहाँ पे विटामिन बी थ्री की कमी के कारण होता है, बिल्कुल सही है। Beri beri vitamin B one two की कमी के कारण होता है, ध्यान रखिएगा। कह रहा है कि बी वन टू की कमी के कारण होता है, जबकि बेरी बेरी रोग सिर्फ और सिर्फ बी वन रोग के माने बी वन की कमी के कारण होता है। इसीलिए यही यहाँ पे पूछ रहा है कौन सही नहीं है, अर्थात सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा। रिकेट्स विटामिन डी की कमी के कारण होता है, बिल्कुल सही है। निम्नलिखित उपकरणों में से कौन सा वातावरण में सापेक्ष आर्द्रता अर्थात रिलेटिव ह्यूमिडिटी की माप करता है? रिलेटिव ह्यूमिडिटी की माप कौन करता है? साइक्रोमीटर, ध्यान रखिएगा साइक्रोमीटर। नेक्स्ट, घर्षण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? घर्षण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसमें देखिए यह दाब का उदाहरण है, बिल्कुल सही है। यह दो सरकती या गति करती सतहों के बीच कार्य करता है, यह भी बिल्कुल सही है, जिसमें ठीक है एक तरीके से कहेंगे तो स्पीड पूरी तरीके से कम हो जाएगा। यह हमेशा वस्तु की गति की दिशा की विपरीत दिशा में कार्य करता है, जैसे कि अगर आप ब्रेक लगा रहे हैं, ठीक है, कोई गाड़ी का, तो उससे आप समझ सकते हैं। यह ऊष्मा उत्पन्न नहीं करता है, जबकि यहीं पे आपको समझना है यह ऊष्मा भी उत्पन्न करता है, इसमें भी पूरी तरीके से जो एनर्जी रिलीज होता है, इसीलिए डी यहाँ पे गलत उत्तर हो जाएगा। पूछ रहा है कौन यहाँ पे कथन सही है, ठीक है, सॉरी यहाँ पे पूछ रहा है कौन कथन सही है, तो तीन ही कथन सही है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा ई। नेक्स्ट ट्वेंटी फोर नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म कह रहा है कि सही सुमेलित यहाँ पे नहीं है? सही सुमेलित देखिए विद्युत धारा के एम्पियर होगा, दाब का पास्कल होगा, तापमान का रैंकिन होगा और पदार्थ की मात्रा का दिया दे देखिए किलोग्राम दिया हुआ है, ठीक है, तो पदार्थ की मात्रा को मोल में मापा जाता है न कि किलोग्राम में। करेक्ट उत्तर हो जाएगा डी।
नेक्स्ट 25 नंबर, निम्नलिखित में से कौन से पदार्थ अनुचुंबकीय गुणों का प्रदर्शित यहाँ पे नहीं करता है? तो देखिए यहाँ पे सीजियम है, मैग्नीशियम है, टंगस्टन है, गोल्ड सोना है, सारा का सारा यहाँ पे करेक्ट उत्तर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा ई। वर्षा की बूंदों के गोल आकार ग्रहण करने का क्या कारण है? इसका बहुत ही आसान सा जवाब होगा पृष्ठीय तनाव। ध्यान रखिएगा, पृष्ठीय तनाव की वजह से। वर्ष 1921 में आइंस्टीन को भौतिक का नोबेल पुरस्कार निम्नलिखित में से किस विषय के लिए दिया गया था? तो भौतिक का जो देखिए नोबेल जो पुरस्कार दिया था, ये भी बार बार ये प्रश्न पूछता है, विशेष तौर पे ध्यान देने की जरूरत है। प्रकाश विद्युत प्रभाव के नियम की खोज के लिए। निम्नलिखित में से किस प्रयोजन के लिए हाइड्रोजन का उपयोग नहीं किया जाता है? तो हाइड्रोजन का उपयोग नहीं किया जाता है किसके लिए? तो देखिए इसमें कोयले का रूपांतरण सिंथेटिक पेट्रोलियम में करने के लिए, तो यहाँ पे देखिए उपयोग किया जाता है। अमोनिया में किया जाता है, रॉकेट ईंधन में किया जाता है और धातुओं के शोधन में भी किया जाता है। तो सब में किया ही जाता है, पूछ रहा है कि नहीं किया जाता है, तो यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा ई। किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? यहाँ पे बहुत ध्यान से देखने की ज़रूरत है, ठीक है। जल का जो सबसे जो अधिकतम जो घनत्व होता है चार डिग्री सेल्सियस पे, ध्यान रखिएगा, जब जल का तापमान चार डिग्री सेंटीग्रेड हो। निम्नलिखित में से कौन सा उत्कृष्ट गैस नोबेल गैस यहाँ पे नहीं है? तो बहुत आसान सा जवाब हो जाएगा, ठीक है। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा आर्सेनिक, जबकि यहाँ पे ठीक है नियॉन हो गया, हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन, ये सब के सब यहाँ पे नोबेल गैस में जाने जाते हैं। फोटोग्राफी में इस्तेमाल होने वाला लवण कौन सा होता है? फोटोग्राफी में इस्तेमाल होने वाला जो लवण होता है silver bromide. Plaster of Paris निम्नलिखित में से बनता है, किससे बनता है? बड़ा सा आसान सा जवाब होगा जिप्सम से। निम्नलिखित में से किस अम्ल को अम्ल राज के नाम से जाना जाता है? किस अम्ल को अम्ल राज के नाम से जाना जाता है? ये होता है यहाँ पे सल्फ्यूरिक अम्ल, ध्यान रखिएगा सल्फ्यूरिक अम्ल, जिसका फॉर्मूला भी होता है रासायनिक सूत्र H two S O four होता है। नेक्स्ट थर्टी फोर नंबर, नियत तापी स्तनधारियों में माने वार्म ब्लडेड मैमल्स में तापमान का विनिमय निम्नलिखित के कारण होता है। किसके कारण होता है? ये होता है संवहन के कारण, ध्यान रखिएगा संवहन के कारण। कुनैन का दवा का उपयोग निम्नलिखित में से किस रोग के उपचार के लिए किया जाता है? तो कुनैन का जो प्रयोग होता है देखिए मलेरिया की दवा बनाने के लिए किया जाता है, अफ्रीका वगैरह में इसकी खोज की गई थी। आधुनिक अनुवांशिकी का जनक किसे कहा जाता है? ध्यान रखिएगा आधुनिक अनुवांशिकी का जनक किसे कहा जाता है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा ग्रेगर जॉन मेंडल के द्वारा। ध्यान रखिएगा ग्रेगर जॉन मेंडल के द्वारा।
मानव रक्त किस प्रक्रिया से शुद्ध होता है? तो ये यहाँ पे होगा डायलिसिस। आमतौर पे यह शब्द बहुत ही फेमस होता है, डायलिसिस के द्वारा। इंसुलिन के स्राव के लिए मानव शरीर का कौन सा अंग उत्तरदायी होता है? इंसुलिन के स्राव के लिए मानव का अग्नाशय पैंक्रियाज उत्तरदायी होता है। बीसीजी टीके द्वारा किस बीमारी का इलाज किया जाता है? बीसीजी टीके द्वारा देखेंगे तो क्षय रोग, ध्यान रखिएगा, जिसको टीबी बोला जाता है, ध्यान रखिएगा टीबी, ठीक है। इलेक्ट्रो एन्सेफेलोग्राम परीक्षण किससे संबंधित है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे मस्तिष्क, मस्तिष्क का परीक्षण होता है। निम्नलिखित में से किसकी माप किसको ग्राफ द्वारा की जाती है? किसको द्वारा जो माप की जाती है पौधों की वृद्धि के लिए यहाँ पे की जाती है। किसी परिघटना के कारण साबुन तथा अपमार्जक कपड़ों से दाग को सरलता से हटाने में सक्षम होता है। कह रहा कि किस परिघटना के कारण, इसका भी बहुत ही आसान सा जवाब होगा, पृष्ठ में तनाव की कमी की वजह से दोनों सेपरेट हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन अंतरिक्ष के एक निश्चित क्षेत्र को बाह्य वैद्युत क्षेत्र से सुरक्षित रखने की परिघटना है? कौन है यहाँ पे? देखिए विद्युत स्थैतिक परीक्षण बोलते हैं इसको। किस तापमान से नीचे कुछ धातु और मिश्र धातु अपनी प्रतिरोधकता पूरी तरीके से खो देते हैं? पूरी तरीके से खो देते हैं, ये हो जाएगा यहाँ पे संक्रमण ताप की वजह से, ध्यान रखिएगा संक्रमण ताप की वजह से। एक खगोलीय दूरबीन द्वारा डैश डैश प्रतिबंध बनता है, तो एक खगोलीय दूरबीन द्वारा उल्टा बनता है, आभासी और आवर्धित प्रतिबिंब बनता है। एक किलोवाट कितने जूल के बराबर होता है? ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है, और इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा three point six into one zero six joule. किस धातु को अमल अमलगम कहे जाने के लिए कौन सा घटक आवश्यक होता है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे पारा, ध्यान रखिएगा पारा, इसको पारद भी बोला जाता है। कौन सा अम्ल क्षेत्र नेत्र धावन का घटक है? नेत्र धावन का जो घटक है ये हो जाएगा बोरिक अम्ल। भारत में निम्नलिखित में से किन विषैले रसायनों पर प्रतिबंध लगाया गया है जो शरीर के कुछ हार्मोन की नकल करते हैं और कैंसर की प्रगति को सक्रिय करता है? उस हार्मोन का यहाँ पे नाम बताना है, उसका नाम है बिस्फेनॉल ए, ध्यान रखिएगा बिस्फेनॉल ए। हीलियम के नाभिक के घटक कौन कौन से हैं? तो हीलियम के नाभिक के जो घटक हैं दो प्रोटॉन है और दो न्यूट्रॉन है। बहुत ही यहाँ पे सॉरी, ठीक है, नहीं यहाँ पे करेक्ट नहीं होगा, दो प्रोटॉन होगा और दो यहाँ पे न्यूट्रॉन होगा। यहाँ पे हीलियम के नाभिक की बात की जा रही है, ठीक है, तो हीलियम का मास नंबर टू, एटॉमिक नंबर यहाँ पे वन होता है, ठीक है।
निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा का सर्वोत्तम सुचालक है? सर्वोत्तम सुचालक के रूप में ऊष्मा का हो जाएगा यहाँ पे पारा। फिटकिरी निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया द्वारा गंदे पानी को साफ करता है? फिटकिरी जो पानी फिल्टर करने का साफ करता है स्कंदन के द्वारा। निम्नलिखित में से किसे कास्ट स्पिरिट के रूप में जाना जाता है? कास्ट स्पिरिट के रूप में जाना जाता है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा मेथिल एल्कोहल। जेल वैद्युत कह रहा है कि जेल वैद्युत कण यहाँ पे संचलन तकनीक का उपयोग किया जाता है, इसमें यहाँ पे किया जाता है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा डीएनए खंड के पृथक्करण एवं विलगलन में किया जाता है। कोशिका की खोज यहाँ पे किसके द्वारा की गई थी? कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक के द्वारा किया गया था। बहुत ही फेमस नाम है, ध्यान रखिएगा, रॉबर्ट हुक। एक सामान्य वयस्क मानव में उपलब्ध रक्त की कुल मात्रा कितनी पाई जाती है? रक्त की कुल मात्रा पाई जाती है पाँच से छः लीटर तो पाई ही जाती है। दिए गए हार्मोन में कौन सा एक पादप हार्मोन नहीं है? कह रहा है कि दिए गए हार्मोन में से कौन एक पादप हार्मोन नहीं है, तो सारे के सारे देखिए यहाँ पे पादप हार्मोन है, जैसे कि साइटोकिनिन है, ऑक्सिन है, जिब्रेलिन है, एथिलीन है, इसीलिए करेक्ट उत्तर हो जाएगा ई। पत्तियों द्वारा भोजन, पत्तियों द्वारा भोजन को पौधे के विभिन्न भागों में संवहन के लिए उत्तरदायी पादप यहाँ पे कौन सा है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा फ्लोएम के द्वारा, ध्यान रखिएगा फ्लोएम के द्वारा। फलों को स्वाद मीठा होता है, किस किस वजह से फलों का स्वाद यहाँ पे मीठा होता है? तो बड़ा आसान सा जवाब होगा, एक तो ग्लूकोज हो जाएगा, दूसरा यहाँ पे फ्रुक्टोज हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए और डी अर्थात ई। कभी कभी समाचारों पत्रों में देखे जाने वाला शब्द एनोस्मिया और एग्यूसिया संबंधित है, ये किससे संबंधित है जो चर्चा में रहता है? तो क्रमशः गंध और स्वाद की हानि से, ठीक है, बहुत ही फेमस रहा है खासकर कोरोना पीरियड में। इंसुलिन में निम्नलिखित में से कौन सा ट्रेस तत्व होता है? इंसुलिन की यहाँ पे बात किया जा रहा है, इसमें होता है देखिए जिंक होता है। निम्नलिखित में से किसकी माप आवेग के समान ही होता है? किसकी माप आवेग के समान होता है? तो ये हो जाएगा संवेग। तापमान की वृद्धि के परिणाम स्वरूप एक आर्गन पाइप से निकलने वाली ध्वनि की आवृत्ति में क्या होता है? कमी, वृद्धि, ठीक है, तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसमें वृद्धि होगा। निम्नलिखित में से किस किन परिस्थितियों में मिश्रित आवृत्तियां यहाँ पे उत्पन्न होती है? तो मिश्रित आवृत्तियां जो उत्पन्न होती है जब एक ही समय में लगभग समान आवृत्ति की दो ध्वनि तरंगों को सुना जाता है। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी। नेक्स्ट।
यदि दो वस्तुओं के बीच की दूरी को दोगुना बढ़ा दिया जाए तो उनके बीच गुरुत्वाकर्षण बल क्या होगा? तो दो वस्तुओं के बीच की दूरी को अगर बढ़ा दिया जाए तो उसके गुरुत्वाकर्षण बल देखिए चार गुना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखते चलिए, चार गुना उसका कम हो जाएगा। न्यूट्रॉन के गुणों के विषय में कौन से कथन यहाँ पे सही नहीं है? न्यूट्रॉन के गुणों के विषय में यहाँ पे परमाणु कह रहा है कि न्यूट्रॉन परमाणु नाभिक के चारों ओर परिक्रमा करता है, यही यहाँ पे ठीक है, ध्यान रखिएगा, करेक्ट उत्तर है। निम्नलिखित में से कौन इस बात की पुष्टि करता है कि प्रकाश ध्वनि से तेज गति से यात्रा करता है? कौन पुष्टि करता है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा तड़ित वृष्टि, ध्यान रखिएगा तड़ित वृष्टि। निम्नलिखित में से किन तरंगों की उत्पत्ति नाभिक के रेडियोधर्मी क्षय द्वारा होता है? नाभिक के रेडियोधर्मी क्षय द्वारा होता है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा गामा तरंगों के द्वारा। डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बदलने के लिए कौन सी संख्या जोड़ी जानी चाहिए? डिग्री को सेल्सियस में बदलने के लिए कौन सी संख्या जोड़ी जाना चाहिए? इसमें होता है 273.15। देखिए 273.15 एक ही ऑप्शन है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा बी। एक किलोग्राम ठोस को इसके गलनांक बिंदु पर द्रव अवस्था में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा यहाँ पे क्या कहलाता है? तो आवश्यक ऊष्मा की मात्रा संलयन की गुप्त ऊष्मा कहलाती है, लेटेंट हीट जिसको बोला जाता है। कोलाइडी विलयन में प्रकाश प्रकीर्णन की घटना को कहा जाता है। प्रकाश प्रकीर्णन की घटना को, ठीक है, टिंडल प्रभाव कहा जाता है, ध्यान रखिएगा टिंडल प्रभाव। रक्त से औषधियों को अलग करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है? रक्त से औषधियों को अलग करने के लिए क्रोमेटोग्राफी, ध्यान से देखते चलिए, क्रोमेटोग्राफी का प्रयोग किया जाता है। अलग अलग परमाणु संख्या वाला विभिन्न तत्व जिसकी द्रव्यमान संख्या भार होती है उसको क्या बोला जाता है? तो द्रव्यमान संख्या पे जिसकी समान होगा उसको बोला जाता है समभारिक। निम्नलिखित में से कौन सी रासायनिक अभिक्रिया है? अब यहाँ पे केमिकल चेंज की बात किया जा रहा है, ठीक है, तो रासायनिक अभिक्रिया में जैसे लोहे में जंग लगना ये भी सही है, जल का वाष्पीकरण ये भी सही है, वाहन द्वारा ईंधन जलना भी सही है और शोषण प्रक्रिया ये भी सही है। सारे सारे रासायनिक ही यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा ई। चिप्स निर्माताओं द्वारा चिप्स के बैग में नाइट्रोजन गैस क्यों भरा जाता है? बड़ा फेमस प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। नाइट्रोजन गैस भरा जाता है ऑक्सीकरण प्रक्रिया को रोकने के लिए ताकि वस्तु जल्दी खराब ना हो जाए। निम्नलिखित में से कौन कार्बोहाइड्रेट का उदाहरण नहीं है? कार्बोहाइड्रेट का जो उदाहरण नहीं है एक्टिन, ध्यान रखिएगा एक्टिन जो है कार्बोहाइड्रेट का उदाहरण नहीं है। मानव रक्त का औसत पीएच मान कितना होता है? ये सब प्रश्न देखिए बार बार बीपीएससी में पूछा जा रहा है, ठीक है, और इसको थोड़ा सा अगर आप कॉन्शियस रहेंगे तो आसानी से इसे सही कर लेंगे। तो देखिए मानव रक्त का जो औसत जो पीएच मान होता है 7.4 होता है, ध्यान रखिएगा 7.4 होता है, लगभग 7.35 से 7.45 तक, तो कोई भी यहाँ पे वैल्यू दे सकता है।
गाय के दूध का रंग हल्का पीला क्यों होता है? देखिए कितना अच्छा प्रश्न है। इसके पीछे पीला होने का कारण है बीटा कैरोटीन की उपस्थिति के कारण होता है। निम्नलिखित में से कौन सा लैक्रामाइल ग्रंथि के माध्यम से स्रावित होता है? लैक्रामाइल ग्रंथि के माध्यम से स्रावित होता है। इसका करेक्ट हो हो जाएगा आंसू। ध्यान रखिएगा आंसू। कीट भक्षी पौधे प्रायः किस प्रकार की मृदा में पाए जाते हैं? कीट भक्षी पौधे प्रायः किस प्रकार की मृदा में पाए जाते हैं? ये हो जाएगा नाइट्रोजन की कमी वाली मृदा में। उस एंजाइम का नाम क्या है जिसकी उत्पत्ति जुगाली करने वाले युवा पशुओं के पेट में होती है और दुग्ध उद्योगों में पनीर का उत्पादन करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है? उस ठीक है एंजाइम का नाम है रेनिन। ध्यान रखिएगा रेनिन। तेज गति से गुजरती ट्रेन के सीटी की आवाज़ उसके दूर जाने के साथ घटती जाती है। इस घटना को निम्नलिखित में से किसके द्वारा समझाया जा सकता है? बड़ा ही इसका आसान सा जवाब होगा, डॉपलर इफेक्ट आप लोगों ने काफ़ी पढ़ा होगा। निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण आवर्ती गति से संबंधित है? आवर्ती गति से संबंधित है, ठीक है। तो इसमें देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, एक तैराक द्वारा नदी के एक किनारे से दूसरे किनारे तक जाना और फिर लौटना, इसका संबंध आवर्ती गति से बिल्कुल यहाँ पे ठीक है नहीं है। नेक्स्ट, एक स्वतंत्रता पूर्वक लटकते छड़ चुंबक को इसके नॉर्थ टू साउथ दिशा में ले जाना और छोड़ देना, तो पुनः देखेंगे, ठीक है, तो वही है कि नॉर्थ वाला किनारा पूरी तरीके से यहाँ पे ठीक है झुक जाएगा। ये बिल्कुल ही यहाँ पे उसका एग्जाम्पल है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बी। और भी देखते हैं, एक हाइड्रोजन अणु का अपने द्रव्यमान केंद्र के चारों ओर घूमना, ये भी करेक्ट उत्तर है, यहाँ ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सी, बी और सी, धनुष से तीर निकलना निकल गया तो फिर वापस नहीं आएगा, तो बी और सी करेक्ट उत्तर है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा ई। यदि हवा में प्रकाश की गति को सी द्वारा दर्शाया जाता है और किसी माध्यम में भी द्वारा, तो माध्यम के अपवर्तनांक की गणना निम्नलिखित सूत्र का उपयोग करके की जा सकती है। कौन सा सूत्र का यहाँ पे प्रयोग किया जाएगा? सी बाई भी। निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा की इकाई के समतुल्य नहीं है? तो ऊर्जा की इकाई के जो समतुल्य नहीं है, ध्यान रखिएगा किलोग्राम मीटर, ठीक है, सेकेंड प्रति महीने सेकेंड पर सेकेंड कह सकते हैं। ध्वनि तरंग का वह गुण जो ध्वनि के तारत्व को निर्धारित करता है, तो ध्वनि के तारत्व को निर्धारित करने वाला हो जाएगा यहाँ पे आवृत्ति, ध्यान रखिएगा आवृत्ति। निम्नलिखित में से कौन अर्धचालक नहीं है? अर्धचालक इसमें से नहीं है क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज अर्धचालक नहीं है। वर्षा के दिन इंद्रधनुष नजर आने के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी प्रकाशीय घटना क्या है? यहाँ पे ध्यान से लगाना है इसका, क्योंकि बीपीएससी बार बार इस प्रश्न को रिपीट करता है। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा प्रकीर्णन, ध्यान रखिएगा प्रकीर्णन।
अम्ल और उनके प्राकृतिक स्रोतों के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा यहाँ पे कह रहा है कि सही सुमेलित यहाँ पे है, सही सुमेलित ही उसी को बताना है। टमाटर कह रहा है कि ऑक्सा, ठीक है, ऑक्सालिक एसिड, यही यहाँ पे सही सुमेलित है, ध्यान रखिएगा। बाकी और देखते हैं बिच्छू डंक, ध्यान से देखते चलिए, बिच्छू डंक यहाँ पे दिया है टार्टरिक एसिड, ठीक है, जो कि बिच्छू डंक में यहाँ पे, ठीक है, टार्टरिक एसिड नहीं होगा, यहाँ पे मेथनोइक अम्ल होता है। नारंगी में देखेंगे तो यहाँ पे दिया हुआ है एसिटिक एसिड, ध्यान रखिएगा नारंगी में दिया हुआ है यहाँ पे एसिटिक एसिड, जबकि यहाँ पे नारंगी में एसिटिक एसिड यहाँ पे नहीं होता है, ठीक है। संतरा वगैरह में देखिए सिट्रक अम्ल होता है, देखिए नींबू वगैरह में देखिए मेथनोइक एसिड, ठीक है, जबकि नींबू में भी सिट्रक अम्ल यहाँ पे पाया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा ब्लीचिंग पाउडर के उपयोग यहाँ पे है? यहाँ पे ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग किसमें किया जाता है? तो इसमें देखिए जो भी ऑप्शन दिया है सब में किया जाता है, जैसे कि अम्ल तत्वनाशक के घटक के रूप में, लकड़ी की लुगदी को सफ़ेद करने के रूप में, सोडा एसिड अग्निशामक के रूप में, एक ऑक्सीकारक एजेंट के रूप में, सारा का सारा करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चिली सोरा एक अयस्क है, किसका अयस्क है? सोडियम का। पदार्थ की एंटीपायरेटिक श्रेणी का उपयोग किया जाता है, किसके लिए किया जाता है? तो शरीर के तापमान को कम करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। बहुलकों और उनके उपयोगों के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? ठीक है, कौन सा यहाँ पे सही सुमेलित होगा? देखिए टेफ्लॉन नॉन स्टिक बर्तन बिल्कुल सही है, बैकेलाइट विद्युत रोधन बिल्कुल सही है, पॉलिस्टर फाइबर रोप बिल्कुल सही है, और मेलामाइन अर्थात कोकरी ये भी बिल्कुल यहाँ पे सही है। तो करेक्ट उत्तर यहाँ पे हो जाएगा इसका ई, ध्यान रखिएगा करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ई। जीवाश्मों की आयु निम्नलिखित में से किस तत्व की डेटिंग से तय होती है? तो जीवाश्मों की जो आयु जो तय होती है कार्बन चौदह पद्धति से। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक उपधातु है? उपधातु वाला जो तत्व यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा एंटीमनी। निषेचन के बाद मानव भ्रूण में हृदय की धड़कन कब शुरू होती है? अब ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान रखिएगा, मानव भ्रूण में हृदय की धड़कन कब शुरू होती है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा चौथे से पाँचवें सप्ताह के दौरान, ठीक है, लगभग मतलब बोलते हैं प्राण आ जाना शुरू हो जाता है। पृथ्वी पर अधिकांश ऑक्सीजन उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से कौन उत्तरदायी है? कौन उत्तरदायी है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा शैवाल, बहुत ही फेमस चीज़ है शैवाल। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा मलेरिया। मलेरिया में देखिए यहाँ पे दिया हुआ वायरस, ध्यान रखिएगा मलेरिया में वायरस दिया है, जबकि उसमें आप देखेंगे तो एक प्रोटोजोआ है, ठीक है। थैलेसीमिया एक बीमारी है जो होती है, किसके कारण थैलेसीमिया बीमारी होती है? ये हो जाएगा वंशानुगत दोष के कारण, ध्यान से देखते चलिए, वंशानुगत दोष के कारण।
जब एटीपी में जल का प्रयोग करते हुए टर्मिनल फॉस्फेट लिंकेज टूट जाता है तो कितने किलो जूल प्रति मोल के बराबर ऊर्जा मुक्त होती है? एटीपी में ये हो जाएगा 30.5 किलो जूल प्रति मोल ऊर्जा उत्पन्न होती है। संग्रहित पादप नमूनों जिन्हें एक सीट पर सुखाया, दबाया और संरक्षित किया जा जाता है, इसके भंडार के लिए कौन सा तरह की पद उपयोग किया जाता है? कौन सा पद उपयोग किया जाता है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा हर्बेरियम। ध्यान रखिएगा, हर्बेरियम का प्रयोग किया जाता है। जब बाह्य एजेंटों के खिलाफ शारीरिक प्रतिरोध को मजबूत करने के लिए पहले से तैयार एंटीबॉडी प्रत्यक्ष रूप से दिए जाते हैं तो इसे कहा जाता है, क्या कहला जाता है? पैसिव इम्यूनिटी। ध्यान रखिएगा, पैसिव इम्यूनिटी इसे कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन से युग्म सही सुमेलित नहीं है? देखिए, प्याज में ठीक है पुष्ट पत्ते होते हैं, केसर में फूल, आलू में दिया हुआ है यहाँ पे जड़। ध्यान रखिएगा, आलू में क्या दिया हुआ है यहाँ पे? जड़। ठीक है, तो यही यहाँ पे करेक्ट उत्तर नहीं है, बल्कि आलू का खाने योग्य जो भाग होता है उसको कंद या रूपांतरित तना कहा जाता है। अदरक में प्रकंद ही होता है, तो आलू करेक्ट उत्तर हो जाएगा। दृश्य प्रकाश के लिए तरंग दैर्ध्य का परास कितना होता है? तरंग दैर्ध्य का प्रकाश ठीक है कितना होता है? 380 से लेके 700 नैनोमीटर तक। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा यहाँ पे सही सुमेलित है? ध्यान रखना, कौन सा पूछ रहा है कि सही सुमेलित है। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ पे। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण माइकल फैराडे बिल्कुल सही है। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन बिल्कुल सही है। जड़त्व गैलीलियो या गैलीली ये भी बिल्कुल सही है। और उत्प्लावन आर्किमिडीज ये भी बिल्कुल सही है। तो सारा का सारा करेक्ट है, इसीलिए यहाँ पे हो जाएगा ई उपरोक्त में से, ठीक है, कोई नहीं। खतरनाक मोड़ पर सुरक्षादर्शी के रूप में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? खतरनाक मोड़ पे सिंपल सा सवाल है यहाँ पे, ठीक है, इसमें जो प्रयोग किया जाता है उत्तल दर्पण का, ध्यान रखिएगा उत्तल दर्पण का। पेट के अंदर के अंगों की जांच के लिए प्रयुक्त तकनीक लेप्रोस्कोपी आधारित होता है, आजकल बहुत ही फेमस है ये चीज़, ठीक है, ये होता है पूर्ण आंतरिक परिवर्तन पर। निम्नलिखित में से किन रेडियोधर्मी किरणों की भेदन शक्ति सबसे कम होती है? रेडियोधर्मी किरणों की भेदन शक्ति सबसे कम होती है, ये हो जाएगा अल्फा किरण, ध्यान रखिएगा अल्फा किरण, ठीक है। गामा किरण इसमें इसकी जो भेदन क्षमता इंटेंसिटी सबसे अधिक होती है। कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान अपने गृह राज्यों की यात्रा करने वाले प्रवासी श्रमिकों को सैनिटाइजर करने के लिए उन पर निम्नलिखित में से किस विलयन का छिड़काव किया गया था? तो सैनिटाइजर में पूछ रहा है कि यहाँ में क्या पाया जाता है, उसमें पाया जाता है सोडियम हाइपोक्लोराइट, ध्यान रखिएगा सोडियम हाइपोक्लोराइट। निम्नलिखित में से कौन तांबे का अयस्क यहाँ पे नहीं है? तांबे का अयस्क नहीं है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा एलुमेल, ध्यान रखिएगा एलुमेल। पेट के अल्सर को ठीक करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं को जाना जाता है, इसके नाम से जाना जाता है, ये जाना जाता है हिस्टामाइन के रूप में।
एलिटेम एक उदाहरण है। एलिटेम एक किसका उदाहरण है? तो कृत्रिम मधुरा का उदाहरण है। प्याज काटते समय व्यक्ति की आंखों से आंसू आ जाते हैं। प्याज काटते समय व्यक्ति की आंखों से आंसू आ जाते हैं, किसके कारण आ जाते हैं? बड़ा आसान सा जवाब होगा, ठीक है, ये हो जाएगा सल्फोनिक अम्ल के निर्माण के कारण। फैटी एसिड के सोडियम या पोटेशियम लवण के मिश्रण को जाना जाता है, किस रूप में जाना जाता है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा साबुन के रूप में। अर्बोरिकल्चर संदर्भित करता है, किसको ये संदर्भित करता है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा वृक्षों एवं झाड़ियों के संवर्धन को। कुनैन का उपयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है, यह प्राप्त किया जाता है, किससे यह प्राप्त किया जाता है? आसान सा जवाब होगा इसका, ठीक है, ध्यान रखिएगा, सिनकोना के वृक्ष से। आधुनिक अनुवांशिकी के जनक की उपाधि दी गई है, किसको दिया गया है आधुनिक अनुवांशिकी के जनक की उपाधि? ये हो जाएगा ग्रेगर जॉन मेंडल को। मानव के शरीर में जल होता है कितना भाग, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है बीपीएससी के लिए। तो माना जाता है कि 75 से 78% के आसपास, और वो रेंज आएगा यहाँ पे 75 से 78 के आसपास, ठीक है, लगभग 60 से 70% के रेंज में इसको रखा गया है, ठीक है। शिशुओं में ये सबसे ज़्यादा होता है, और जब, ठीक है, जो यहाँ पे शिशु का जो उम्र पार कर जा रहा है, एक वयस्क व्यक्ति में देखा जाए तो 65 से 70%, ध्यान रखिएगा 65 से 70%, इसीलिए करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए। हाल ही में स्पेनिश फ्लू व्यापक स्तर पर खबरों में रहा, यह निम्नलिखित में से किस वायरस के कारण हुआ है? स्पेनिश फ्लू बहुत ही फेमस है, ये हुआ है एच वन एन वन के कारण। हमारे शरीर में थायराइड हार्मोन के निर्माण के लिए जिम्मेदार तत्व है, कौन कौन से जिम्मेदार तत्व है? यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा आयोडीन। एक भू स्थिर उपग्रह समुद्र तल से कितने किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया जा सकता है? समुद्र तल के, ठीक है, कह रहा है कि ऊपर लगभग 35,786 किलोमीटर की ऊंचाई पर उसको स्थापित किया जा सकता है। ये डेटा याद रखिएगा, बहुत ही नज़दीकी डेटा है। न्यूटन की गति के प्रथम नियम को क्या कहा जाता है? कि कितना आसान सा प्रश्न पूछ रहा है, ठीक है, बच्चे बच्चे को पता है। यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा जड़त्व का नियम। निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की गति अधिकतम होती है? ध्वनि की गति किसमें अधिकतम होती है? तो 40 डिग्री सेल्सियस पर जब आर्द्र हवा होती है तो उसमें ध्वनि की गति सबसे अधिक होती है। तापमान के परिवर्तन के बिना किस पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तित होने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहलाता है? ठीक है, उसी को बोलते हैं हम लोग गुप्त गुप्त ऊष्मा, जिसको लेटेंट हीट के रूप में जाना जाता है। एक डिग्री टेम्परेचर को बढ़ाने के लिए दी जाने वाली ऊर्जा।
इसरो के प्रक्षेपण यान P S L V C forty three ने सैटेलाइट यहाँ पे दिया रहा है, ठीक है, एच वाई एस आई करके दिया है, यहाँ पे सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। कह रहा है कि इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें कह रहा है कि यह दृश्य प्रकाश, निकट अवरक्त और शॉर्ट वेव अवरक्त क्षेत्रों में पृथ्वी के सतह का अध्ययन करने के लिए एक अवलोकन उपग्रह है, ठीक है। तो यही करेक्ट उत्तर है, 125 का हो जाएगा ए। नासा ने मंगल ग्रह पर रोबोट लैंडर के रूप में इनसाइट मिशन को लॉन्च किया है। इस मिशन का उद्देश्य क्या है? इस मिशन का उद्देश्य है मंगल के आंतरिक भाग का अध्ययन करना। कम आणविक भार वाले छोटे अणुओं की बड़ी संख्या को मिलाकर एक गठित एक उच्च आणविक भार वाले यौगिक को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है बहुलक। रेडियो कार्बन डेटिंग अर्थात देख पा रहे हैं तीस हजार वर्ष से अधिक पुराने पदार्थों के लिए क्यों ठीक नहीं है, इसके पीछे आपको कारण बताना है। ये हो जाएगा क्योंकि तीस हजार वर्षों में कार्बन चौदह पद्धति की मात्रा इतनी कम हो जाती है कि उसे मापा नहीं जा सकता है। तो रेंज दे दिया लगभग तीस हजार वर्षों तक के, ठीक है। शराब पीने के कारण होने वाली दुर्घटनाओं में कौन सा सक्रिय एजेंट ऐसी दुर्घटनाओं का कारण बनता है? अब ये सिंपल सा सवाल हो जाएगा, ठीक है, मेथिल अल्कोहल, ध्यान रखिएगा मेथिल अल्कोहल। निम्नलिखित में से लोहे का शुद्धतम रूप कौन सा होगा? लोहे का शुद्धतम रूप कौन सा होगा? पिटवा लोहा, ध्यान रखिएगा पिटवा लोहा। निम्नलिखित में से कौन सा अधातु कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में रहता है? द्रव अवस्था में कौन सा रहेगा? ब्रोमीन रहेगा, ध्यान रखिएगा ब्रोमीन। एक पदार्थ येलो केक जिसकी सीमाओं पर, जिसकी सीमाओं के पार तस्करी की की जाती, येलो केक यहाँ पे बोला जा रहा है। येलो केक समझ रहे हैं ना किसको बोला जाता है? यूरेनियम ऑक्साइड को येलो केक बोला जाता है। वर्णक युक्त एवं प्रकाश परावर्तक कोशिकाएं होती है, क्या होती है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा क्रोमैटोफोर, ध्यान रखिएगा क्रोमैटोफोर। एल्यूबिमिन रक्त सीरम में सबसे महत्वपूर्ण प्रोटीन होता है। यह किस अंग द्वारा यहाँ पे निर्मित होता है? यह निर्मित होता है यकृत के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सा अंग लाल रक्त कोशिकाओं के कब्रिस्तान के रूप में जाना जाता है? लाल रक्त कोशिकाओं के कब्रिस्तान के रूप में जाना जाता है प्लीहा, ध्यान रखिएगा प्लीहा। निम्नलिखित में इसमें मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर के तापमान एवं भूख को नियंत्रित करता है? कौन सा भाग करता है? हाइपोथैलेमस। प्रोटीन संश्लेषण की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंग शामिल है? कौन सा कह रहा है कि कोशिका अंग शामिल है, इसमें हो जाएगा राइबोसोम।
श्वसन प्रणाली के किस भाग में गैसीय विनिमय होता है? किस भाग में गैसीय विनिमय होता है? करेक्ट उत्तर हो जाएगा एल्वियोली। ध्यान रखिएगा एल्वियोली। निम्नलिखित में से कौन सा अंग एक एयर कंडीशनर के रूप में कार्य करता है? एयर कंडीशनर के अंग के रूप में, मैंने समझ रहे हैं ना, एयर कंडीशनर, ठीक है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा नासिका। ध्यान रखिएगा नासिका, एयर कंडीशनर। कौन सी परिघटना वर्षा की बूंदों के आकार को गोल बनाती है? तो वर्षा की बूंदों को गोल बनाने वाला होता है पृष्ठ तनाव। निम्नलिखित में से कौन सा फेरोमैग्नेटिक पदार्थ का उदाहरण है? कौन सा यहाँ पे हो जाएगा? तो निकल। कंप्यूटर द्वारा स्वचालित पुनर्प्राप्ति के लिए पृथ्वी से संबंधित सूचना भंडारण हेतु कौन सी तकनीक है जो एकदम सटीक है? कौन सा है जो एकदम यहाँ पे कर रहा है सटीक है? करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी, भौगोलिक सूचना प्रणाली। ट्रांसफार्मर एक विद्युत उपकरण है जिसका उपयोग किया जाता है। कहाँ इसका प्रयोग किया जाता है? तो एसी वोल्टेज को कम या अधिक करने के लिए। एक ही पदार्थ के अणुओं के मध्य लगने वाले आकर्षण बल को क्या कहला जाता है? मैंने क्या इसको कहते हैं? इसको कहा जाता है, ठीक है, ससंजक बल। ध्यान रखिएगा ससंजक बल। किसी व्यक्ति के पूर्ण आकार को देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई यहाँ पे कितनी होनी चाहिए? ये बड़ा अच्छा सा प्रश्न है, ठीक है। इसकी ऊंचाई होनी चाहिए व्यक्ति की ऊंचाई का लगभग आधा कंप्लीट दिखाई देगा। व्यक्ति की ऊंचाई, यहाँ सॉरी करेक्ट उत्तर हो जाएगा बी। वाटर गैस के घटक कौन कौन सा होता है? वाटर गैस के घटक होता है, ठीक है, सीओ, इसके अलावा एच टू होता है। नेक्स्ट, इन्हें एक रासायनिक तत्व के विभिन्न संरचनात्मक रूपों द्वारा परिभाषित किया जाता है। ये आपस में आबंधन निर्मित कर अलग अलग तरीकों से रूप धारण कहलाते हैं, मैंने करते हैं। ये क्या कहलाते हैं? ये क्या कहलाते हैं इसको आपको बताना है। ये कहलाते हैं अपरूप। ध्यान रखिएगा अपरूप। वह कौन सा सिद्धांत है जिसके अनुसार किसी परमाणु के कक्षकों में इलेक्ट्रॉन प्रवेश करते हैं? कौन सा सिद्धांत है? उस सिद्धांत का नाम हो जाएगा अफबाऊ का सिद्धांत। निम्नलिखित यौगिकों की अम्ल शक्ति के बढ़ते क्रम में कौन सा सही अनुक्रम है? यहाँ पे अम्ल शक्ति के कह रहा है कि बढ़ते क्रम में कौन है, तो पहला हो जाएगा एच एफ, एच सी एल, ठीक है, इसके बाद एच बी आर, इसके बाद ठीक है एच आई हो जाएगा, ठीक है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, ठीक है, और इसके बाद हो जाएगा आयोडीन। नेक्स्ट, और आज के प्रश्न का लास्ट, सॉरी आज के सेट का लास्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा उत्प्रेरक अमोनिया बनाने की हेबर विधि में प्रयोग किया जाता है? कौन सी विधि प्रयोग किया जाता है? ध्यान रखिएगा, ठीक है, एफ ई प्लस एम ओ, ध्यान रखिएगा एफ ई प्लस एम ओ का, ठीक है, प्रयोग यहाँ पे किया जाता है हेमर विधि में। तो ठीक है फ्रेंड्स, देखिए टेस्ट नंबर फाइव हम लोग कंप्लीट हो हो गया, ठीक है। जल्द से जल्द हम लोग बाकी जो बचा हुआ टेस्ट भी, भी बीपीएससी के पहले कंप्लीट कर लेंगे। वीडियो को शेयर करते रहें। Thanks for watching. जय हिंद।